हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है ICC Campus के इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग टाइम एंड वर्क, समय तथा कार्य, मैथ्स का एक चैप्टर है, उसका पार्ट सिक्स सेशन पढ़ने जा रहे हैं। इससे पहले हम part one, two, three, four, five हम पढ़ चुके हैं। इसमें हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का क्वेश्चंस पढ़े थे, ठीक है। यदि वीडियो को इसी सीक्वेंस में आप नहीं देखें तो लिंक ऊपर आई बटन में हम दे देते हैं, Playlist का ऊपर क्लिक करके पहले इसी सीक्वेंस में वीडियो देख लेंगे, फिर इस पार्ट को कंटिन्यू करें, ठीक है। या तो लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, क्योंकि मैथ्स को एक सीक्वेंस से पढ़ेंगे तो ज्यादा अच्छा से समझ में आएगा, ठीक है। तो आप किसी भी चैप्टर को एक सीक्वेंस से पढ़ें, अच्छे से समझ में आ जाएगा। अगर पहली बार पढ़ रहे हैं तो सीक्वेंस से पढ़ना एकदम जरूरी है, ठीक है। तो चलिए चलिए आप हेडिंग लगा देंगे इस आज हम पढ़ेंगे question based on male and female, पुरुष और महिला पर आधारित प्रश्न। जितने टाइप्स का क्वेश्चन एसएससी में, सीजीएल, सीएचएसएल, एमटीएस, जीडी में बन चुका है, चाहे बैंक का क्लर्क हो, पीओ हो या अदर लेवल का कोई एग्जाम हो, ग्रुप डी लेवल का, जितना टाइप्स का क्वेश्चन बन सकता है आज हम डिस्कस करेंगे मेल एंड फीमेल में, ठीक है। तो चलिए एग्जाम्पल नंबर उनतीस से हम स्टार्ट लेते हैं। एग्जाम्पल नंबर उनतीस है, थ्री मेल या four female can complete a work in 57 days. तीन पुरुष अथवा चार महिलाएं, हिंदी में अथवा लिखा होगा या या लिखा होगा, तीन पुरुष अथवा चार महिलाएं किसी काम को संतावन दिन में पूरा कर सकते हैं। Then ten male and twelve female can complete the same work in how many days, कितना दिन में पूरा करेंगे। अब सुनिएगा, जैसे मान लीजिए ये एक मकान है, जिस मकान में आप, आप कहीं ना कहीं तो बैठे होंगे, तो मान लीजिए जो इस मकान में बैठे हैं तो वहां पे तीन पुरुष आया और आपको बोला कि हम इस मकान को संतावन दिन में बना देंगे, ठीक है। और फिर चार महिला आई और बोली हम इस मकान को संतावन दिन में बना देंगे। आप कहें नहीं, ऐसा करो दस पुरुष आओ और बारह महिलाएं आओ, आप बताओ दोनों मिल करके काम कितने दिनों में पूरा करेंगे, ठीक है। तो चलिए एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी नाइन हम सॉल्यूशन करते हैं। ध्यान से सुनेंगे और नोट्स अच्छे से बनाते जाएंगे ता, ताकि एक, जब आपका एग्जाम कोई हो तो रिवीजन आसान हो जाए आपको, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर 29, एग्जाम्पल नंबर 29 में कह रहा है क्या, थ्री मेल या four female can complete a work in 57 days, संतावन दिन में। तो लिखते हैं थ्री मेल या फोर फीमेल किसी काम को 57 डेज में पूरा कर सकता है। ये क्वेश्चंस का पहला लाइन, अभी हम क्वेश्चंस लिख रहे हैं, सॉल्यूशन नहीं कर रहे हैं, ठीक है। और दूसरा स्टेप बोला कि Ten male plus twelve female इसी काम को कितने दिन में पूरा करेंगे, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन को हम दो मेथड से करेंगे, ठीक है। पहला तो थोड़ा सा लेंदी आपको होगा और दूसरा एक लाइन में सॉल्यूशन हो जाएगा, एक लाइन में, बस थोड़ा सा ध्यान रखें, इसको भी जरूरी है ये पहला मेथड, इसको भी सॉल्यूशन समझेंगे अच्छे से, और दूसरा जो हम सेकेंड मेथड करेंगे उसको भी सॉल्यूशन अच्छे से समझेंगे, ठीक है। पहला बात मुझे ये बताइए कि तीन पुरुष या चार महिलाएँ कितना दिन में काम कर सकती है? संतावन दिन में। तो आपको बताना है दस पुरुष और बारह महिलाएँ मिलकर कितना दिन में काम करेंगे। एक बात मुझे बताइए, क्या हम दस पुरुष और बारह महिला को आपस में जोड़ सकते हैं? यस या नो? हम कह सकते हैं बाईस महिला है या बाईस पुरुष है, क्या हम कह सकते हैं? आ, महिला अलग है और, और पुरुष अलग है, यस या नो? तो हम दोनों को कंबाइन नहीं कर सकते। हम जोड़ कब सकते हैं? जब महिला को पुरुष बना ले तो पुरुष पुरुष जुड़ जाएगा, और जब पुरुष को या तो पुरुष को हम महिला बना ले तो महिला महिला जुड़ जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब मुझे ये बताइए कि आप क्या चाहते हैं, महिला को पुरुष बनाना या पुरुष को महिला बनाना, क्या चाहते हैं? जल्दी बताइए, आपके मन में क्या है, हम सुन लेंगे, आप इत्मीनान रखिए, आप बताएँ तो। चलिए हम महिला को पुरुष बनाते हैं, ठीक है। महिला को पुरुष बनाते हैं, इस महिला को हम पुरुष बनाते हैं, तो इसके ठीक ऊपर आ जाइएगा, ऊपर आ जाइएगा और लिख दीजिएगा बारह फीमेल, ठीक है। अब मुझे ये बताइए कि चार में कितना से गुना करेंगे कि बारह हो जाए? चार में कितना से गुना करेंगे? तीन से। तो मैथ्स के हिसाब से राइट साइड जितना से गुना करते हैं, लेफ्ट साइड भी उतना ही से गुना करते हैं। चलिए मैथ्स के हिसाब से तीन से गुना कर दें, नाइन मैन, ठीक है। और या का मतलब होता है इक्वल, तो नौ पुरुष ताकत में कितने महिला के बराबर? बारह महिला के बराबर। तो क्या हम इस बारह महिला के जगह पे नौ पुरुष रख सकते हैं? इफिशियंसी दोनों का बराबर हो गया, क्षमता बराबर हो गया, तो यहां पे हम रख सकते हैं कितना? नौ पुरुष। कोई दिक्कत? अब हम दस और नौ कितना हो गया? उन्नीस पुरुष इस काम को कितने दिन में करेंगे? ये क्वेश्चंस का पहला स्टेप है, ये क्वेश्चन का पहला स्टेप है, ठीक है। देखिए अगर आप यहां पे पुरुष लाए हैं तो ऊपर से पुरुष वाला ही क्वेश्चन उठाएंगे। अगर आप मान लीजिए इस मेल को फीमेल बनाते तो फीमेल फीमेल जुड़ता, तो यहां पे फीमेल होता तो ऊपर फीमेल का ही क्वेश्चन उठाते, ठीक है। अब देखिए मेल और डेज, आ, कितना मेल, तीन पुरुष कितना दिन में करता है? संतावन दिन में। तो लिख दीजिए तीन पुरुष संतावन दिन में कर सकता है। तो उन्नीस पुरुष कितना दिन में, तो उन्नीस पुरुष कितना दिन में, ये आपको निकालना है। अब मुझे बताइए क्वेश्चन बेस्ड ऑन ग्रुप में पढ़े इस टाइप का क्वेश्चन, यस या नो? तो सॉल्यूशन बराबर क्या होगा? सॉल्यूशन बराबर होगा complete equation upon incomplete equation, मतलब कंप्लीट ये वाला रहा, इनकम्प्लीट ये वाला रहा। तो three into fifty seven upon nineteen, incomplete उन्नीस, कैंसिल करें इसको, तीन बार में तीन से तीन गुना करें नाइन डेज, आंसर होगा नाइन डेज। ओके, चलिए अब हम सेकेंड मेथड समझ लेते हैं इस क्वेश्चन का। सेकेंड मेथड क्या होगा? सेकेंड मेथड, क्वेश्चंस क्या दिया हुआ है आप मुझे बताइए, क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? क्वेश्चन में दिया हुआ है तीन पुरुष या फोर फीमेल, चार महिला किसी काम को संतावन दिन में पूरा कर सकते हैं। देन आपको पूछा गया है दस पुरुष और बारह महिलाएं उस काम को कितने दिन में करेंगे। यही क्वेश्चन दिया हुआ है, यस या नो? क्वेश्चन यही दिया है। तो बस करना कुछ नहीं है सेकेंड मेथड में, जो ऊपर दिख रहा है ना, ऊपर जो दिख रहा है, ठीक है, इसको क्रॉस में गुना करना है, इसको क्रॉस में गुना करना है। अभी हम समझा रहे हैं, अभी समझेंगे। देखिए सॉल्यूशन बराबर होगा, ऊपर वाला जो सीधा लाइन है उसको गुना करेंगे, ऊपर वाला सीधा लाइन गुना करेंगे, three three into four into fifty seven. Okay, अब क्या करेंगे, इसको क्रॉस में ऐसे गुना करें, दस को चार से फोर्टी, चालीस प्लस, इसको इससे गुना करें थर्टी सिक्स, इसको जब सॉल्व करेंगे तो नाइन डेज आ जाएगा। ओके, कैसा लगा जल्दी बताएं, यस या नो? अच्छा लगा? ये ध्यान रखेंगे इसमें प्लस होगा बीच में, इसको क्रॉस में गुना करके प्लस इसको लिखेंगे, फिर प्लस, फिर इसको क्रॉस क्रॉस में गुना करके यहाँ लिख देंगे, ठीक है, प्लस यहाँ रहेगा। उम्मीद है आपको एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी नाइन अच्छे से समझ में आया होगा। आ रहा है समझ में? चलिए अब हम एग्जाम्पल नंबर थर्टी की ओर चलते हैं। एग्जाम्पल नंबर थर्टी जो है एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी नाइन की तरह है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, एग्जाम्पल नंबर थर्टी देखिए है, छह लड़का या चार पुरुष एक कार को अठारह दिन में समाप्त कर सकते हैं, ठीक है। तीन लड़के तथा दस पुरुष मिलकर इसे कितने दिन में पूरा करेंगे? ऑप्शन ए है छह दिन, ऑप्शन बी है एट दिन, आठ दिन, ऑप्शन सी है बारह दिन, ऑप्शन डी है नन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। आप एकदम सेम है एग्जाम्पल नंबर उनतीस के जैसा, आप इसको सॉल्व करेंगे और सॉल्व करके अगर आंसर आ जाए तो कमेंट बॉक्स में आकर के क्वेश्चन नंबर थर्टी और आंसर के साथ आप पुट करेंगे, ठीक है। वहां कमेंट कर देंगे, हम वहां से देख लेंगे, चेक कर लेंगे, अगर सही होगा तो हम यस लिख देंगे और गलत होगा तो हम वहां के आंसर बता देंगे, ठीक है। चलिए अब हम एग्जाम्पल नंबर थर्टी वन की ओर चलते हैं। एग्जाम्पल थर्टी वन में a certain number of men complete a work in 160 days. आदमियों का कुछ ग्रुप है, कुछ व्यक्ति है, वह किसी काम को एक सौ साठ दिनों में पूरा कर सकता है। कितना आदमी है ये मुझे पता नहीं, लेकिन कुछ व्यक्ति है जो किसी काम को 160 दिन में पूरा कर सकते हैं। ये पहला लाइन है। दूसरा लाइन करा, if there were 18 men more, यदि इसमें 18 और व्यक्ति शामिल कर दिया जाए, पुरुष शामिल कर दिया, then work could be finished in 20 days less, तो कार्य 20 दिन कम में समाप्त होता है। तो पूछा गया how many men were originally there. तो वास्तविक में पुरुष की संख्या कितनी थी आपको बताना है। पहले पुरुष की संख्या कितनी थी आपको बताना है। चलिए एग्जाम्पल नंबर 31 सॉल्व करते हैं। एग्जाम्पल नंबर 31 में है a certain number of men, uh, come, uh, certain number of men complete a work in 160 days, 160 दिन में। कितना आदमी है मुझे पता नहीं, तो हम, uh, सपोज कर लेते हैं एम नंबर ऑफ मैन। कितना पुरुष की संख्या है एम, कितना दिन में कार्य समाप्त कर रहा है 160 डेज में, ठीक है। उसके बाद कह रहा है क्या, uh, if there were 18 men more, यदि इसमें 18 व्यक्ति और शामिल कर लिया जाए तो पहले एम कि, कितना पुरुष था, एम हम माने, पहले पुरुष की संख्या कितना एम, 18 और शामिल कर लिया जाए तो एम प्लस 18, ठीक है। तो कार्य 20 दिन कम में समाप्त होता है। कार्य पहले कितना दिन में समाप्त होता था 160 डेज में, 20 दिन कम तो 140 डेज में, ठीक है। और दोनों के केस में काम कैसा है, समान है, इसलिए बराबर का चिन्ह लगा देते हैं, कोई दिक्कत। अब मुझे बताइए बराबर के लेफ्ट और राइट साइड कटता है, अगर इनटू में है तो कटता है तो 0 से 0 कैंसिल, 2 से 8 टाइम्स में और 2 से 7 टाइम्स, ओके। अब क्या करें, अब मल्टीप्लाई करें इसको इससे एट एम, ओके, फिर इसको इससे सेवन एम प्लस सेवन को 18 से मल्टीप्लाई करेंगे 126। तो अब इस सेवन मैन को लेफ्ट साइड लाए, बाएँ ही ओर लाए तो eight minus seven, seven M तो बचेगा एम, तो एम बराबर क्या होगा 126। तो वास्तविक में पुरुष की संख्या पहले कितना था 126, ठीक है। उम्मीद है आपको एग्जाम्पल 31 अच्छे से समझ में आ गया। चलिए अब एग्जाम्पल नंबर 32 की ओर आते हैं। एग्जाम्पल 32 में a group of men decided to do a work in 10 days, मतलब आदमियों का एक समूह है, ठीक है, वह डिसाइड किया, वह निर्णय किया कि हम किसी काम को 10 दिन में कर देंगे, कोई भी काम, मान लीजिए यही बोर्ड बनाना है तो इसी बोर्ड को समूह ने डिसाइड किया कि हम 10 दिन में बना देंगे, ठीक। या मान लीजिए जिस मकान में आप हैं वो मकान एक समूह ने डिसाइड किया कि हम 10 दिन में बना देंगे। क्वेश्चन में है लेकिन but 5 of them absent, उसमें से 5 अब्सेंट हो जाता है। If the rest of the group finish the work in 12 days, उसमें से 5 अब्सेंट हो जाता है। यदि बचा हुआ व्यक्ति उस काम को 12 दिन में पूरा कर दे, उसी काम को, सेम काम को, शाम को find the original number of men, तो पुरुष की वास्तविक संख्या क्या है ये आपको बताना है। तो चलिए हम सॉल्यूशन करते हैं। एग्जाम्पल नंबर 32, ठीक है।
तो पहला लाइन उसने क्या बोला, देखिए मैथ्स को अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है, कहीं भी आपका एक भी क्वेश्चंस बाहर से नहीं आएगा। जितना हम पढ़ा रहे हैं उसका नोट्स बनाते रहिएगा। लास्ट में हम मिसलेनियस क्वेश्चंस पढ़ेंगे। डायरेक्ट सीजीएल का, जो सीएचएसएल का एडवांस लेवल का क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में पूछा गया हो, चाहे बैंक का हो चाहे अदर को एग्जाम का हो, वो सारा कंटेंट्स हम लेंगे, ठीक है। तो कोई भी दिक्कत हो और मैथ्स को समझने में, पढ़ने में कहीं दिक्कत आए वीडियो में, तो संडे को आप पांच बजे से लेकर के शाम में दस बजे के बीच में आप मुझे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। यूट्यूब पे होम पेज पे नंबर दिया हुआ है, आप उस पर कॉल कर सकते हैं। कोई भी बेझिझक होकर कॉल कीजिए। अगर आप में से कोई व्यक्ति आ, कभी दिल्ली नहीं गए हो पढ़ने के लिए मुखर्जी नगर में या कंपटीशन तैयारी, तो वो परेशान ना हो। आप जो हम पढ़ा रहे हैं आप समझ लीजिए कि एकदम एज इट इज वही क्वेश्चंस वही सॉल्यूशन स्टेप वहां भी आपको पढ़ाया जाएगा। वहां जाएंगे ऑफलाइन बैच का फीस तो पच्चीस हजार है लगभग, तो आप यकीन मानिए और आराम से पढ़ते रहिए। जो भी दोस्त आपका पढ़ करके आए बाहर उससे नोट्स मैच कर लेंगे, एकदम वैसा ही रहेगा। आराम से पढ़ते रहे, नोट्स बनाते रहे और कोई भी एग्जाम देना चाहते हो तो उसका सेट बनाए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बनाए, चैप्टर खत्म होने के बाद, पहले नहीं, ठीक है। तो चलिए, कह रहा है a number of group decided to do the work in ten days. अब आदमियों का कितना समूह है ये मुझे पता नहीं, हम मान लेते हैं एम है, ठीक है, और ये काम को कितना दिन में कर सकता है, टेन। अब कह रहा है यदि इसमें से पांच आदमी, इसमें से पांच आदमी अब्सेंट हो जाता है तो मान लेते हैं फाइव मैन, एम पहले था, पांच अब्सेंट हो गया था, फाइव माइनस, और ये काम को कितना दिन में कर सकता है, बारह दिन में, ठीक है। तो इतना व्यक्ति एक समूह दस दिन में काम कर सकता है, वही काम को अगर पांच अब्सेंट हो जाए तो बारह दिन कर सकता है, सेम काम है, इसलिए दोनों के बीच में इक्वल का चिन्ह लगा देंगे, ठीक है। अब चूंकि इक्वल का चिन्ह है, दोनों तरफ इंटू है, तो मल्टी ये कैंसिल कर सकते हैं, दो से फाइव टाइम्स में और टू से सिक्स टाइम्स में, ठीक है। तो हम क्या लिख सकते हैं, फाइव एम इक्वल होगा सिक्स एम माइनस, इसको मल्टीप्लाई करें थर्टी, ठीक है। अब मुझे बताएं क्या होगा, ये लेफ्ट साइड आएगा, लेफ्ट साइड आएगा तो माइनस होगा, माइनस सिक्स एम होगा, तो बच क्या जाएगा, minus m equal minus thirty, okay, और minus minus both side cancel हो जाता है, तो m बराबर क्या होगा, थर्टी। वास्तविक में पुरुषों की संख्या क्या था, तीस, ओके, ठीक। चलिए अब हम एग्जाम्पल नंबर थर्टी थ्री की ओर आते हैं। एग्जाम्पल नंबर थर्टी थ्री में three men can complete a work in six days, तीन पुरुष किसी काम को छह दिनों में पूरा कर सकता है, ठीक है। आ, और, और पांच महिलाएं can complete the same work in अठारह डेज, पांच महिलाएं उसी काम को अठारह दिन में पूरा कर सकते हैं। क्वेश्चन में इन हाउ मेनी डेज, कितने दिन में, how many days will four men and ten women, ten women complete the work, इसी कार्य को uh, पाँच पुरुष और दस महिला कितना दिन में करेगी? ठीक है, सॉल्यूशन करें। चलिए इस क्वेश्चन को हम थ्री आसान स्टेप में सॉल्यूशन करेंगे। थ्री आसान स्टेप में सॉल्यूशन तो हम बस कुछ लाइन लिख करके सॉल्यूशन कर देंगे, लेकिन आपके समझने के लिए, आपको समझाने के लिए थोड़ा सा तीन स्टेप में हम सॉल्यूशन करेंगे, ताकि अगर आप छह महीना बाद भी कॉपी देखें तो आपके समझ में आ जाए, वरना दो लाइन में सॉल्यूशन करेंगे तो फिर आप भूल जाएँगे। ठीक है, तो चलिए एग्जाम्पल नंबर थर्टी थ्री को सॉल्व करते हैं। एग्जाम्पल नंबर थर्टी थ्री में पहला स्टेप कह रहा है तीन पुरुष अथवा तीन पुरुष किसी काम को छह दिन में पूरा कर सकते हैं। तीन पुरुष किसी काम को छह दिन में पूरा कर सकते हैं और पाँच महिलाएँ इसी काम को अठारह दिन में पूरा कर सकती है। सेम वर्क है इसी काम को, इसलिए हम इसके बीच में क्या करेंगे, बराबर का चिन्ह लेंगे। ठीक है, तो पूछा गया है कि चार पुरुष और दस महिलाएँ, चार पुरुष और दस महिलाएँ इस काम को कितना दिन में करेंगे। ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अब हम सॉल्यूशन करते हैं। देखिए इस स्टेप से आपको पहले काम काम करना है, क्षमता निकालना है। एक पुरुष कितने महिला के बराबर है, पहले आपको इफिशियंसी यानी क्षमता निकाल देना है। ठीक, तो इफिशियंसी निकालते हैं। सिक्स से वन टाइम्स में और सिक्स से थ्री टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा। ठीक, ये थ्री से ये थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या, बचेगा वन पुरुष फाइव वुमेन के बराबर है। अगर हम आपसे पूछे एक पुरुष कितने महिला के बराबर है, पाँच महिला के बराबर है। किसमें, इफिशियंसी में यानी क्षमता में। क्षमता में एक पुरुष पाँच महिला के बराबर है। ये क्षमता, कार्य क्षमता आप कह सकते हैं या इफिशियंसी क्षमता में। ठीक, ये तो क्वेश्चंस का पहला स्टेप है। क्वेश्चंस का है पहला स्टेप। चलिए दूसरा स्टेप। दूसरा स्टेप में क्वेश्चन क्या कह रहा है कि चार पुरुष और दस महिलाएँ इस काम को कितना दिन में करेंगे। यही है। अब मुझे बताइए, ये पुरुष और महिला आपस में जुड़ सकता है? नहीं जुड़ सकता है, क्योंकि एक नहीं है ये। आ, मेल अलग होता है, फीमेल अलग है, जेंडर है, अलग जेंडर है, तो जुड़ नहीं सकता। हाँ, एक कंडीशन है, या तो हम इस महिला को पुरुष बना लें, यस या नो, या तो हम इस पुरुष को महिला बना लें। क्या बनाना चाहते हैं जल्दी बताएँ। महिला को पुरुष बना लें, चलिए ठीक है। अब मुझे बताइए पाँच महिला कितना पुरुष के बराबर है? एक पुरुष के बराबर है, तो दस महिलाएँ कितना पुरुष के बराबर होगी? दो पुरुष के बराबर। तो यहाँ पे हम दो पुरुष लिख सकते हैं, यस या नो, रख सकते हैं। तो चार पुरुष और दो पुरुष कितना हो गया? सिक्स पुरुष कितना दिन में काम करेगा? ये क्वेश्चंस का दूसरा स्टेप है।
ओके, अगर यहाँ पे पुरुष लेकर के आए तो ऊपर से पुरुष वाला इक्वेशन उठाएँगे। अगर यहाँ पे महिला, इसको जैसे मान लीजिए इस पुरुष को महिला बनाते तो महिला महिला, तो यहाँ पे महिला आता, तो फिर ऊपर से महिला वाला इक्वेशन उठाते। क्वेश्चन में एम और डेज दिया हुआ है, तो कितना पुरुष, तीन पुरुष छह दिन में करता है, तो छह पुरुष कितना दिन में करेगा, ठीक है। ये आप सॉल्यूशन या तो यहीं से काट दें, छह छह काट देंगे आप तो बच जाएगा तीन पुरुष, तो आंसर कितना होगा तीन। तो आपको सॉल्यूशन बराबर क्या होगा, सॉल्यूशन बराबर होता है complete equation three into six upon six, six से सिक्स कैंसिल बराबर थ्री डेज। ओके, ठीक। एग्जाम्पल नंबर थर्टी फोर आपको डिस्प्ले हो रहा है, same question example number thirty three की तरह इसे सॉल्व करेंगे और सॉल्यूशन आ जाए, चार ऑप्शन भी दिया हुआ है, सॉल्व करके और फिर आंसर को कमेंट करेंगे, और कमेंट करने वक्त ये भी बता देंगे कि वीडियो कैसा लग रहा है आपको, और कुछ पढ़ना चाहते हो और, अ, क्वेश्चंस पढ़ना चाहते हो तो जरूर कमेंट करें, और कुछ आपके मन में हो तो वो बात भी जरूर लिखें, ठीक है। चलिए अब हम एग्जाम्पल नंबर थर्टी फाइव की ओर आते हैं। एग्जाम्पल थर्टी फाइव है, यदि छह आदमी तथा आठ लड़के एक काम को दस दिन में समाप्त करें, छह आदमी तथा आठ लड़के एक काम को दस दिन में समाप्त करें और छब्बीस आदमी तथा अड़तालीस लड़के इस काम को दो दिन में समाप्त करें, तो पंद्रह आदमी तथा बीस लड़के इस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, सॉल्यूशन करते हैं। एग्जाम्पल नंबर थर्टी फाइव, इस टाइप का क्वेश्चन ज्यादातर बैंक के एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर थर्टी फाइव, पहला लाइन इस, इस क्वेश्चन का क्या कहा कि छह आदमी है, छह मैन, छह आदमी प्लस आठ लड़का, लड़का को हम बॉय मान लेते, एट बॉय कर देते हैं, ठीक है। किसी काम को कितना दिन में काम कर सकता है, दस दिन में, ठीक है। उसके बाद कह रहा है छब्बीस आदमी और अड़तालीस लड़के, छब्बीस आदमी और अड़तालीस लड़के इसी काम को दो दिन में पूरा कर सकते हैं। काम दोनों तरफ कैसा है, समान है, इसलिए इक्वल का चिन्ह लगा देंगे। तो आपसे पूछा पंद्रह आदमी और बीस लड़के इस कार्य को कितना दिन में, कितना दिन, पंद्रह आदमी और बीस लड़के इस काम को कितना दिन में करेंगे, यही क्वेश्चन है। चलिए सॉल्यूशन करते हैं। पहला काम तो यहाँ पे इफिशियंसी निकालेंगे, एक पुरुष और एक लड़का, मतलब कितना पुरुष कितने लड़के के बराबर है, उसमें इफिशियंसी निकाल लेंगे, ठीक है। तो देखिए इंटू है तो काट सकते हैं, दो से वन टाइम्स में कैंसिल होगा, दो से टू से फाइव टाइम्स में कैंसिल होगा। अब इसको इसमें मल्टीप्लाई, इसको इसमें मल्टीप्लाई, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा thirty man plus forty boy equal twenty six man plus forty eight boy हो जाएगा, ठीक है। अब मैन को एक तरफ और बॉय को एक तरफ करें, मैन को लेफ्ट साइड लेकर के आए। मैन को अगर हम लेफ्ट साइड में लेकर के आएंगे तो thirty man minus twenty six man, तो बचेगा फोर मैन, ओके इक्वल। इसको राइट साइड ले जाए तो बचेगा एट बॉय। जब इसको कैंसिल करेंगे तो ये वन टाइम्स में, अब ये टू टाइम्स में, फोर से कैंसिल हो जाएगा। तो आपका क्या होगा, वन मैन कितना पुरुष, टू सॉरी बॉय, एक पुरुष जो है दो लड़का के बराबर में होगा। ये हमारा इफिशियंसी निकला है, क्षमता निकला है, एक पुरुष दो लड़का के बराबर है, ठीक है। ये क्वेश्चंस का पहला स्टेप है। चलिए अब हम दूसरा स्टेप करते हैं। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, पंद्रह मैन, पंद्रह मैन प्लस बीस लड़का, बीस लड़का इस काम को कितना दिन में करेगा, दिन मतलब डेज लिख देते, इसी कितना दिन में करेगा। तो यही काम कितना, कोई भी एक ही क्वेश्चन को आप उठा लें यहाँ पे, इसके कंपैरिजन में कंपैरिजन करना पड़ेगा, कम कोई कोई भी क्वेश्चन ये उठा लेते हैं, six man plus eight boy कितना दिन में, दस दिन में काम कर रहा है, ठीक है। अब एक काम ऐसा करें आप कि या तो इसको बॉयज बना ले दोनों को, इधर इधर बॉयज बना ले, या तो आप लड़का बना, ये सॉरी पुरुष बना ले, ठीक है, पुरुष बना ले। क्या करें, अब इसको हम पुरुष ही बना लेते हैं, ठीक है, इसको पुरुष बना लेते हैं। तो दो पुरुष कितना लड़का के बराबर है, सॉरी दो लड़का कितने पुरुष के बराबर है, एक पुरुष के बराबर है। दो लड़का ताकत में, इफिशियंसी में दो लड़का एक पुरुष के बराबर है। तो यहां पे बीस लड़का कितना होगा, दो लड़का एक पुरुष के बराबर, तो बीस लड़का दस पुरुष के बराबर, तो यहां पे दस मैन रख सकते हैं। अब यहां पे दो लड़का एक पुरुष के बराबर है, तो आठ लड़का कितना, आठ लड़का कितना पुरुष के बराबर, चार पुरुष के बराबर होगा, तो चार पुरुष रख देते हैं, ठीक है। अगर इधर दो गुना करेंगे तो इधर भी दो गुना करना पड़ेगा, ठीक है। अब मुझे ये बताएं यहां पे कितना होगा, पंद्रह और पंद्रह और दस कितना हो गया, पच्चीस पुरुष कितना दिन में, यही क्वेश्चन है। तो यहां पे कितना है, सिक्स और फोर, टेन पुरुष दस दिन में। कैंसिल करें आप, पुरुष से पुरुष कैंसिल, दस से ये टू टाइम्स में कैंसिल होगा, ये फाइव टाइम्स में पांच से कैंसिल हो जाएगा, ये भी पांच से टू टाइम्स में, ये पांच से वन टाइम्स में। तो डी बराबर कितना होगा, डी बराबर होगा फोर डेज। ओके, उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो आज के लिए इतना ही। अब अगला टाइप हम पढ़ेंगे क्वेश्चन बेस्ड ऑन एवरी डे लेफ्ट वाला कार्य, ठीक है, प्रत्येक 10 दिन बाद या प्रत्येक 2 दिन बाद कार्य छोड़ने वाला क्वेश्चंस पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Video कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, और क्वेश्चंस अगर समझ में कोई भी डाउट रहे तो आप मुझे संडे को 5 बजे से 10 बजे के बीच में कॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले Video में अगले पार्ट्स के साथ। तब तक के लिए अपना और अपनों का ध्यान रखिए। और एक बात और, यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन है, आप सब्सक्राइब नहीं किए तो इस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें। और ये Video है कुछ, अगर आप देखना चाहते हैं तो इसको देख लें। Thank you.